केंद्रीय सहकारिता मंत्री अमित शाह ने गुरुवार को किसानों से सीधा arhar daal खरीद के लिए एक ई पोर्टल लॉन्च किया। इस पोर्टल के जरिए किसानों से मार्केट रेट से अधिक दाम पर arhar daal की खरीद होगी। इस पोर्टल के माध्यम से सरकारी एजेंसियां जैसे कि नेफेड और एनसीसीएफ किसानों से अरहर की खरीद करेगी। यह काम पूरी तरह से सहकारिता स्तर पर होगा। इससे बाजार में अरहर की कीमतें नियंत्रित रखने में मदद मिलेगी। सहकारिता मंत्रालय के तहत काम करने वाली एजेंसियां नेफेड और एनसीसीएफ डायनेमिक प्राइसिंग फॉर्मूले के तहत किसानों से arhar daal की खरीद करेंगी। डायनेमिक फॉर्मूले का अर्थ है कि जब मार्केट में अरहर के दाम बढ़ेंगे तो किसानों से भी अधिक दाम पर दाल की खरीद की जाएगी। इससे किसानों की आमदनी बढ़ाने में मदद मिलेगी। ई पोर्टल लॉन्च के मौके पर अमित शाह ने कहा कि नाफेड और National Cooperative Consumers Federation of India द्वारा विकसित वेब पोर्टल का शुभारंभ हो रहा है, जिससे तूर, arhar daal की खेती करने वाले किसान अपनी दाल को ऑनलाइन बेचकर सीधे उसका भुगतान अपने अकाउंट में पा सकेंगे। सरकार का कहना है कि पोर्टल की मदद से किसान सीधा सरकारी एजेंसियों को arhar daal बेच सकेंगे। उन्हें अपनी उपज बेचने के लिए बिचौलियों या व्यापारियों का सहारा नहीं लेना पड़ेगा। एक अच्छी बात यह भी है कि दाल की खरीद होते ही नेफेड और एनसीसीएफ किसानों के खाते में ऑनलाइन पैसे जमा करा सकेंगी। इससे पूरी खरीद प्रक्रिया में पारदर्शिता आएगी। इस कदम के जरिए सरकार किसानों की आमदनी बढ़ाने की कोशिश कर रही है। डॉट साथ ही सरकारी खरीद से arhar daal का बफर स्टॉक भी बढ़ेगा और इससे महंगाई को काबू करने में सहायता मिलेगी। सरकार का मानना है कि किसानों से दाल की सीधी खरीद से बफर स्टॉक बढ़ेगा और इससे आयात की निर्भरता घटेगी। दालों के आयात की वजह से महंगाई बढ़ती है और इससे देश के किसानों को भी घाटा होता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक मौजूदा वित्त वर्ष में सरकार को दालों का अधिक आयात करना होगा क्योंकि देश में पर्याप्त भंडार नहीं है। पिछले साल की तुलना में इस साल 35 फीसदी अधिक दाल का आयात करना पड़ सकता है। ई पोर्टल लॉन्च के कार्यक्रम में देश भर के arhar daal के किसान, पैक्स के अध्यक्ष और एफपीओ पदाधिकारी मौजूद रहे। इस प्रोग्राम में अमित ने कहा, पोर्टल के माध्यम से MSP से अधिक बाजार मूल्य के एवरेज पर आधारित किसानों का एडवांस में रजिस्ट्रेशन करके arhar daal की खरीद होगी। इसका पैसा डीबीटी के माध्यम से किसानों के खाते में जमा कराए जाएंगे। शाह ने कहा कि आज के इस कदम से दलहन के क्षेत्र में देश की आत्मनिर्भरता बढ़ेगी, फसलों के पैटर्न में बदलाव होगा, भूजल स्तर को बचाए रखने में मदद मिलेगी, किसानों की समृद्धि बढ़ेगी, देश में पोषण अभियान को ताकत मिलेगी और भूमि सुधार में भी मदद मिलेगी। शाह ने कहा, दालों का अधिक आयात करना होता है। मूंग और चने में देश आत्मनिर्भर है, लेकिन बाकी दलहन import करना होता है।
लेकिन देश में जिस तरह की कृषि सुविधाएं हैं, उसे देखते हुए दालों का आयात सम्मान की बात नहीं है। इसे देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दलहन किसानों पर एक जिम्मा डाला है कि 2027 तक भारत दाल के क्षेत्र में आत्मनिर्भर हो। सहकारिता मंत्री अमित शाह ने कहा, हम मंत्रालय की ओर से विश्वास दिलाना चाहते हैं कि 2023 दिसंबर तक देश दलहन के क्षेत्र में आत्मनिर्भर होगा। यहां तक कि देश को एक किलो दलहन भी बाहर से मंगाने की जरूरत नहीं होगी। Bureau report, Market Times TV.